Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी कमर दर्द की दवाइयों के बारे में। कमर दर्द जिसको हम पीठ दर्द कहते हैं या फिर ऐसा दर्द कि जो आपके गर्दन में भी होता है, वहाँ पे अकड़न होती है और वो आपके कमर तक पहुँचता है, तो उसके लिए पांच सबसे बेस्ट मेडिकेशंस कौन सी है उसकी डिटेल स्टडी करेंगे और जानेंगे उनके use, dose, side effect and warnings के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखे बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवाइयाँ यूज़ होती है, उनके dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक सरल भाषा में अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। साथ ही सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन। वहाँ पे देखिए अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को, वो भी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ, हिंदी में एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप समझते हैं back pain. Back pain मतलब कि जिसको हम कमर दर्द कहते हैं या फिर पीठ का दर्द कहते हैं, तो वो दर्द जो है वो खासकर शुरू होता है आपके गर्दन से, और गर्दन से फिर शोल्डर, और शोल्डर से वो दर्द आपके कमर तक पहुंचता है। तो कई बार क्या होता है कि आप काफ़ी कुछ हैवी काम कर लेते हैं या फिर वर्कलोड आपका काफ़ी ज़्यादा है, तो उसके कारण भी अ, कमर दर्द आपको हो सकता है। फिर आपके मसल स्पाज्म की कंडीशन प्रोड्यूस हुई है या फिर मसल के अंदर जो तनाव आया है, कॉन्ट्रैक्शन जो हम कहते हैं, तो उसके कारण भी आपको back pain या फिर कमर दर्द हो सकता है। और आपका जो बैक का रीजन है वहाँ पे समझो कि सूजन हुई है किसी कारण सर, तो उसके कारण भी आपको back pain हो सकता है। तो पांच सबसे बेस्ट मेडिकेशंस की हम बात करें back pain के लिए, तो शुरुआत करेंगे सबसे पहले कि पेन किलर्स, कि जब दर्द होता है तो दर्द को कम करना ज़रूरी होता है, तो उसके लिए पेन किलर जैसे कि एसिक्लोफेनेक पेशेंट यूज़ कर सकता है, डाइक्लोफेनेक आप यूज़ कर सकते हैं, आइबुप्रोफेन होता ही है, पैरासीटामोल या फिर उनके कॉम्बिनेशन। सेकंड है एक मसल रिलैक्सेंट मेडिकेशन की जो मसल में जो तनाव आता है, कॉन्ट्रैक्शन आता है, तो मसल्स को रिलैक्स करना ज़रूरी होता है, तो उसके लिए साइक्लो और बेंजाप्रिन करके एक मेडिकेशन आती है, वो भी यूज़ करते हैं। तीसरा और सेराटियोपेप्टिडेस करके मेडिकेशन है, वो भी काफ़ी यूज़फुल साबित होती है। फिर मैक्वेस्टिन, और पांचवा कि calcium and vitamin D three के जो टैबलेट्स आते हैं, कि कई बार क्या होता है कि जो back pain होने का एक रीज़न ये होता है कि आपके शरीर के अंदर calcium and vitamin D three की कमी है, तो उसके कारण पे back pain हो सकता है।
साथ ही समझते हैं आप कुछ एक्सपर्ट एडवाइस मेडिसिन से पहले तो आ, सबसे पहले तो आपको हैवी चीज़ें जो है वो नहीं उठानी चाहिए कि यहाँ पे आप देखो ये पर्सन जो है वो काफ़ी हैवी चीज़ उठा रहा है तो उसके कारण उनको back pain जो है वो शुरू हो गया है। तो अगर आपको back pain का प्रॉब्लम है तो ये खास ध्यान रखिए कि आप हैवी चीज़ें ना उठाएं। फिर साथों साथ आपको जो है वो प्रॉपर रेस्ट करना है, मतलब कि आपको आराम करना है। तीसरी कंडीशन हॉट कॉम्प्रेस, मतलब कि गर्म पानी से आपको जो है वो अच्छे से सेकना है कि जिससे आपका back pain जो है वो कम हो। चौथा, आप मसाज भी कर सकते हैं और आप फिजियोथेरापिस्ट को भी विजिट कर सकते हैं back pain के लिए। तो शुरुआत करते हैं मेडिकेशन से। तो एसिक्लोफेनेक की जो पेन किलर दवाई है कि जो 100 मिलीग्राम बीडी या फिर और 200 मिलीग्राम वंस अ डे के तौर पे यूज़ की जाती है। जैसे आप यहाँ पे देखो कि उसके ये एस आर टैबलेट है, सस्टेन रिलीज टैबलेट की जो 200 मिलीग्राम की है, तो ये टैबलेट जो है वो आप दिन में एक ही बार जो है वो यूज़ करते हैं, सिर्फ वंस अ डे, क्योंकि ये 200 मिलीग्राम में है। और अगर आप 100 मिलीग्राम वाली टैबलेट यूज़ करते तो वो टैबलेट जो है वो दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। और स्पेशली और लो डोज से ट्रीटमेंट जो है वो शुरू की जाती है। उसी तरह से उसका सेकंड अल्टरनेटिव बनता है डाइक्लोफेनेक कि जो 50 मिलीग्राम दिन में तीन बार या फिर दिन में दो बार के तौर पे आप ले सकते हैं। तो उसका इंजेक्शन भी होता है कि कई बार पेन काफ़ी ज़्यादा है और आप टॉलरेट नहीं कर पाते, तो जो डायनापार का जो इंजेक्शन लगता है उसके अंदर ये डाइक्लोफेनेक सोडियम रहता है कि जो एक पेन किलर दवाई है और वो भी एक non steroidal anti inflammatory drug class का मेडिकेशन है कि जैसे एसिक्लोफेनेक है उसी तरह से डाइक्लोफेनेक भी काम करता है। उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखें तो आपको वॉमिटिंग हो सकती है, पेट में दर्द हो सकता है, फिर उल्टी हो सकती है, खाना नहीं पचा ऐसा फील कर सकते हैं, डायरिया हो सकता है, हार्ट बर्न, भूख कम हो जाना। और साथ ही एक वार्निंग रहती है कि अगर आपको अल्सर है या फिर आपके किडनीज ख़राब है, आपका लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा, तो आप ये मेडिकेशन यूज़ ना करें। फिर रहता है ऑप्शन आइबुप्रोफेन और पैरासीटामोल, जैसे कि आप यहाँ पे एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं कि आइबुजेसिक प्लस के जिसके अंदर आइबुप्रोफेन भी है, पैरासीटामोल भी है। तो आइबुप्रोफेन रहता है 400 सौ M G, paracetamol three twenty five M G और ये टैबलेट आप जो है वो दिन में दो बार ले सकते हैं या फिर दिन में तीन बार भी पेशेंट खा सकता है कि जैसे उसकी कंडीशन उस तरह से ले सकते हैं। और जब भी पेन होता है तब भी आप यूज़ करें। और इसमें भी एक वार्निंग रहती है कि अगर आपका लीवर ख़राब है या फिर किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम है तो ये मेडिकेशन को आप यूज़ ना करें। फिर समझो कि आपको कॉम्बिनेशन यूज़ नहीं करो और सिर्फ आइबुप्रोफेन यूज़ करनी है तो भी उसके दो वर्जन मिल जाते हैं, एक 200 मिलीग्राम वाली भी आती है और 400 मिलीग्राम में भी आती है। तो और उसका जो डोज रहता है और 400 से लेकर के 800 मिलीग्राम दिन में तीन बार पेशेंट ले सकता है। तो अगर आप ये 200 मिलीग्राम की टैबलेट यूज़ करते तो वो भी दिन में और तीन बार आप खा सकते हैं और 400 सौ भी दिन में और तीन बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। पर यहाँ पे एक कंडीशन ये रहेगी कि आपको लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम है, आपके किडनीज ख़राब है या फिर लंबे समय तक आइबुप्रोफेन लेने से आपके किडनी या फिर आपके लीवर के ऊपर जो है वो असर हो सकती है। फिर और पैरासीटामोल भी एक अच्छा ऑप्शन है कि जो दिन में तीन बार पेशेंट ले सकता है कि समझे कि 500 मिलीग्राम के टैबलेट है या फिर 650 मिलीग्राम के टैबलेट है तो उसको दिन में तीन बार जो है वो पेशेंट यूज़ कर सकता है। तो उसकी भी साइड इफ़ेक्ट हम देखें तो आपके पेट में जो है वो अनकंफर्टेबल आप फील कर सकते हैं, जैसे उल्टी हो जाना, जी घबराना, फिर आपके जो गैस्ट्रिक का जो भाग है, जो स्टमक का भाग होता है, वहाँ पे इरोसन कर सकता है, वहाँ से ब्लड आ सकता है। फिर डिजीनेस मतलब कि नींद आना, विज़न ब्लर होना, कान में घंटी जैसा बजना जिसको टिनाइटस कहा जाता है। फिर स्किन के ऊपर ऐसे रैशेस बन सकते हैं और खुजली भी हो सकती हो या फिर दूसरे कोई हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस आपको हो सकते हैं अगर आपको एलर्जी है पैरासीटामोल की या फिर आइबुप्रोफेन की, तो वो खास ध्यान रखें। और अगर आपका लीवर और किडनी ख़राब है तो ये पेन किलर्स को अवॉइड करें और दूसरे मेडिकेशंस आप यूज़ कर सकते हैं। सेकंड है साइक्लोबेंजाप्रिन करके, तो साइक्लोबेंजाप्रिन एक मेन मेडिकेशन है कि अगर आप मसल्स के तनाव के कारण आपको back pain हो रहा है तो उस वक्त ये मसल रिलैक्सेंट मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है कि जो मसल्स को रिलैक्स करते हैं। कई बार क्या होता है कि जो पेन होने का रीज़न ये होता है कि आपके जो मसल्स है वो वहाँ पे हो चुका है, कॉन्ट्रैक्शन हुआ है, मतलब कि वहाँ पे खिंचन हुआ है, तो ये मेडिकेशन क्या करेगी, पेन को जो है वो रिड्यूस करेगी कि कैसे, तो मसल्स को कर देती है ये कॉन्ट्रैक्शन में से रिलैक्स कर देती है कि जिससे आपका पेन जो है वो कम हो जाता है। तो ये क्या करती है कि ऐसे केमिकल जो रिलीज़ होते हैं कि जो पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल बनते हैं उनको भी स्टॉप करता है और साथों साथ मसल्स को रिलीज़ करके आपका दर्द जो है वो कम करती है कि जिससे आपका मसल पेन और back pain कम होता है। और ये पंद्रह मिलीग्राम वन से डे की, यहाँ पे आप देखो ये एक्सटेंडेड रिलीज टैबलेट है, लंबे समय तक अपनी दवाई जो है वो आपके शरीर में जो है वो रिलीज़ कर देते है। उसके कारण ये पंद्रह एम जी का टैबलेट सिर्फ दिन में एक ही बार, वन से डे, वन ज़ीरो ज़ीरो, दिन में एक ही बार ये मेडिकेशन ली जाती है।
उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट देखें तो ये लेने के बाद ड्राई माउथ, जैसे कि आपको जो है वो प्यास ज़्यादा लगेगी, गला सूख रहा है ऐसा आप फील करेंगे, डिजीनेस मतलब कि नींद आ सकती है उसके कारण, आपको कमजोरी जैसा फील हो सकता है, कब्ज़ हो सकता है, नींद आना, उबासी आना, और नोजिया वॉमिटिंग मतलब कि उल्टी होना, जी घबराना और सीने में जलन। तो कई बार ये मेडिकेशंस के साथ एसिडिटी कम करने के लिए एंटासिड मेडिकेशंस भी जो है वो दिए जाते हैं कि जैसे कोई भी एंटासिड्स होता है तो एंटासिड सिरप ले सकते हैं, या फिर रेनिटिडिन, फेमोटिडिन या फिर ओमिप्राजोल, लेंसोप्राजोल, पेंटोप्राजोल जैसे मेडिकेशन कॉम्बिनेशन में यूज़ की जाते हैं। वीडियो के बीच में मैं आपको बता दूं कि अगर आपको हॉलीवुड की मूवीज़ को देखना पसंद है, उनकी स्टोरीज़ को समझना पसंद है, तो हमने एक नया चैनल शुरू किया है आपके लिए जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्शंस को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को आप देख सकते हैं अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ, वो भी हिंदी में एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। तो लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तीसरा मेडिकेशन है वो है सेराटियोपेप्टिडेज की जो दिन में तीन बार जो है वो पेशेंट ले सकता है और उसका जो मैक्सिमम डोज रहता है और पंद्रह से लेकर सिक्सटी मिलीग्राम पर डे। अगर आप दस एम जी में यूज़ करते हैं तो लोअर डोज आपको लेना है तो वन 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 दिन में तीन बार, और अगर आपको ट्वेंटी मिलीग्राम की टैबलेट आप ले रहे हैं तो वो भी दिन में तीन बार जो वो पेशेंट ले सकता है कि जिससे पंद्रह से लेकर सिक्सटी एम जी जितना डोज दिन में डिलीवर हो। ये जो मेडिकेशन है वो खाना खाने के दो घंटे के बाद ली जाती है और स्पेशली ये मेडिकेशन जो है वो जि, जितने भी अलग अलग प्रकार के दर्द होते हैं, सूजन होती है, उसमें यूज़ होती है। तो back pain में भी ये काफ़ी असरदारक साबित होती है कि जो एक एंटी इन्फ्लेमेटरी है कि अगर सूजन के कारण भी आपको दर्द हो रहा है तो ये अच्छे से आपको यूज़फुल रहेगी। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं जैसे कि आपको उल्टी हो सकती है, जी घबरा सकता है, पेट में दर्द, स्किन के ऊपर रिएक्शंस हो सकती है, मसल या फिर जॉइंट पेन करवा सकती है अगर ये मेडिकेशन हाई डोज में यूज़ की जाए। ये खास समझिए कि अगर काफ़ी हाई डोज में आप यूज़ कर लेते हैं तो आपके मसल्स या फिर जॉइंट पेन कम होने के बजाय ये पेन बढ़ सकता है, तो ये खास ध्यान रखें। फिर भूख कम हो सकती है, कफ हो सकता है और ब्लड क्लोटिंग रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो ये खास ध्यान रखें अगर किसी का लीवर ख़राब है, स्टमक में अल्सर है या फिर आपको ब्लड क्लोटिंग का प्रॉब्लम है तो सेराटियोपेप्टिडेज नहीं लेनी चाहिए। चौथा है मैक्वेस्टिन कि जो एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है कि जिसके अंदर यूनिवेस्टिन जो एक सॉल्ट कंपोजिशन है, तो यूनिवेस्टिन के जो टैबलेट्स आते हैं कि जो आपके जॉइंट के लिए एज वेल एज जो भी पेन होते हैं वो प्रॉब्लम को ये सॉल्व करता है। तो मैक्वेस्टिन जो है वो अगर आपको 500 मिलीग्राम स्ट्रेंथ में मिलती है तो वो दिन में एक ही बार खाएं, और ये जो 250 mg वाली मिलती है तो दो सौ पचास एम जी दिन में दो बार के तौर पे वन ज़ीरो वन और अगर पाँच सौ एम जी है तो वो दिन में एक ही बार जो है वो पेशेंट यूज़ करता है। और ज़्यादा टैबलेट ना ले, दो से ज़्यादा टैबलेट दिन में कभी भी ना ले कि मैक्सिमम डोज 500 सौ एम जी का फॉलो करें और मिनिमम डोज 250 एम जी, उससे ज़्यादा डोज आपको इसका नहीं लेना है। उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जैसे कि उल्टी होना, जी घबराना, पेट में दर्द होना, अपाचन की कंडीशन, सिर दर्द जैसे कॉम्प्लिकेशंस। पांचवा जो हमारा ऑप्शन है वो है कैल्शियम एंड डी थ्री का टैबलेट्स, कि जिसके अंदर कैल्शियम रहता है, विटामिन डी थ्री रहता है और ये क्या करता है कि विटामिन डी एंड कैल्शियम की जो कमी को पूरा करते हैं। और अगर back pain का रीज़न ये है कि आपको कैल्शियम एंड डी थ्री के डेफिशिएंसी के कारण हो रहा है तो ये मेडिकेशन आपके लिए सबसे बेस्ट होती है। जैसे कि सेलकेल 500 करके मार्केटेड फॉर्मुलेशन है, फिर सिप्ला का सिपकेल करके क्या आता है तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। और उसके कुछ डोज जान ले तो दिन में एक ही टैबलेट जो है आपको खानी है, तो रात को सोते समय आप ये खा सकते हैं। जैसे कि कैल्साइन डी है, सिपकेल है, तो वो सिर्फ और सिर्फ एक टैबलेट खानी होती है पर डे। उसके कुछ साइड इफेक्ट, अगर कोई ओवरडोज में लेता है तो उसको कब्ज़ हो सकता है, उल्टी हो सकती है, भूख कम हो जाना, प्यास ज़्यादा लगना, पेट में दर्द होना, पेशाब करने आपको बार बार जाना पड़ सकता है। फिर आपके मसल्स मजबूत होने के बजाय वीक हो जाएंगे कि अगर आप उसको ओवरडोज में यूज़ कर लेते कि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि दिन में एक ही टैबलेट खाने पर कोई दो खा लेता है, तीन खा लेता है, तो ये प्रॉब्लम हो सकते हैं। फिर कैल्शियम का लेवल आपके यूरिन में बढ़ जाएगा, एलर्जी हो सकती है, खुजली हो सकती है, वीजिंग, स्किन ऊपर रैशेस बन सकते हैं, जीभ के ऊपर सूजन हो सकती है, गले में सूजन हो सकती है, तो ये खास ध्यान रखें। मेडिसिन कोर्स में ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning, contraindication, एक साल तक सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऊपर। तो disease and medicine related course access करें PHARMAROCKS के ऊपर। कोर्स की जानकारी के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर डाउनलोड करें हमारा ऐप PHARMAROCKS की जो एंड्रॉइड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.